सत्ताईस साल बाद भारतीय टीम Sri Lanka से कोई सीरीज हारी है और ये हार भूलने वाले बिल्कुल भी नहीं है। Rohit Sharma ने मैच के बाद जब बयान दिया तब काफी निराश भी दिख रहे थे। भारत ने इससे पहले अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे में Sri Lanka में ही मेजबान टीम के हाथों सीरीज गंवाई थी। इस सीरीज में Team India ने एक खिलाड़ी पर बहुत भरोसा कर लिया और वो खिलाड़ी कोई और नहीं बल्कि Shivam Dubey हैं। दुबे ने अपने flop प्रदर्शन से Team India के कोच Gautam Gambhir और कप्तान Rohit Sharma का भरोसा तोड़ दिया है। अब ऐसी अटकलें भी लगाई जा रही हैं कि Shivam Dubey ने भारत के लिए अपना आखिरी वनडे मैच तक खेल लिया है, क्योंकि अब भविष्य में इस खिलाड़ी को वनडे टीम में मौका मिलना लगभग नामुमकिन के बराबर नजर आ रहा है। ऑलराउंडर Shivam Dubey ने Sri Lanka के खिलाफ तीन मैचों की वनडे सीरीज में बेहद खराब प्रदर्शन किया है। Shivam Dubey गेंद और बल्ले दोनों से ही flop साबित हुए हैं। Shivam Dubey ने Sri Lanka के खिलाफ इन सीरीज में तीन मैचों में बेहद घटिया प्रदर्शन करते हुए 25, 0 और 9 रन के स्कोर बनाए हैं। गेंदबाजी में भी Shivam Dubey की हालत पतली ही नजर आई। Shivam Dubey वनडे सीरीज के तीनों मैचों में सिर्फ एक विकेट लेने में कामयाब रहे हैं और अब आगे उनको वनडे सीरीज में मौका नहीं मिल सकता है। और वैसे भी जब Hardik Pandya की भारत के वनडे टीम में वापसी होगी तो Shivam Dubey का वनडे टीम में बने रहना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। Shivam Dubey ने अभी तक भारत के लिए चार वनडे मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने दस दशमलव सात पाँच की एवरेज से तिरालीस रन बनाए हैं। Shivam Dubey ने चार वनडे मैचों में सिर्फ एक विकेट ही हासिल किया है। और आपको बता दें कि Shivam Dubey को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में ही मौका मिला था, जिसमें उन्होंने आठ मुकाबलों में सिर्फ और सिर्फ एक सौ तैंतीस रन बनाए हैं, जिसमें सर्वश्रेष्ठ स्कोर उनका चौंतीस रन का था। बस एक अगर पारी उनकी छोड़ दी जाए तो Shivam Dubey पूरी ही टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में flop नजर आए थे। Shivam Dubey चेन्नई सुपर किंग्स के सुपरस्टार जरूर हैं, लेकिन इंटरनेशनल मैचेस में वो flop ही नजर आए हैं। चेन्नई सुपर किंग्स के लिए जो कारनामा वो करते हुए आए हैं, छक्के लगाते हुए आए हैं, चौके लगाते हुए नजर आए हैं और लोग उन्हें युवराज सिंह से कंपेयर करते हैं क्योंकि पेस का भी ऑप्शन देते हैं और साथ ही साथ वो हार्ड हिटिंग भी करते हैं। लेकिन Shivam Dubey का ये रूप इंटरनेशनल cricket में बिल्कुल भी नजर नहीं आया है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जिस काम के लिए उन्हें रखा गया था उसमें भी Shivam Dubey flop रहे हैं और साथ ही साथ ODI में तो Shivam Dubey का रिकॉर्ड काफी ज्यादा ही खराब रहा है। और अब आगे ऐसा लग रहा है कि Shivam Dubey को सिर्फ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस के लिए ही कंसिडर किया जाएगा और ODI में उनका पत्ता बिल्कुल साफ कटता हुआ नजर आ रहा है। बाकी आपको क्या लगता है कि Shivam Dubey को क्या आने वाले ODI मैचेस में मौका मिलेगा या फिर नहीं? कमेंट सेक्शन कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।